मैं मंजेश सभी छात्रों का स्वागत करता हूँ। जैसा कि आज आप लोग जानते हैं, आज की जो टॉपिक है, दो अज्ञात राशियों वाले रेखीय समीकरण को सॉल्व करना है। सिमिलटेनियस इक्वेशन, युगंतम समीकरण। ऐसे समीकरण को आप लोगों को सॉल्व करना है। इससे पहले जो आप लोगों ने सॉल्व किए उसमें एक अज्ञात राशि मतलब एक वेरिएबल था। यहाँ पे जो सॉल्व करने हैं दो वेरिएबल का, दो घात, दो अज्ञात राशियों वाले समीकरणों मतलब दो अज्ञात मतलब दो वेरिएबल के समीकरणों को आप लोगों को सॉल्व करने हैं। मैंने आप लोगों को सबसे पहले स्टैंडर्ड इक्वेशन बता देते हैं कि किस टाइप की होती हैं दो घाती दो अज्ञात समीकरण। इसमें क्या होता है, आप लोगों ने इससे पहले पढ़ा, उसमें x की वैल्यू निकालना, एक वेरिएबल था x, उसको सॉल्व किया फैक्टराइजेशन मेथड, डायरेक्ट मेथड, जो भी मेथड से आप लोगों ने सॉल्व किया। अब आप लोगों को दो वेरिएबल जहाँ पे x और y होंगे, यहाँ पे देखिए x और y ना होके कोई भी वेरिएबल हो सकता है, u b हो सकता है, यहाँ पे दो वेरिएबल होंगे, u b हो सकता है या कोई भी वेरिएबल मान लीजिए वो वेरिएबल होंगे। स्टैंडर्ड इक्वेशन इसकी होती है a one x plus b one y plus c one equal to zero. एक दो इक्वेशन, क्योंकि यहाँ पे दो वेरिएबल हैं तो सॉल्व करने के लिए मिनिमम दो वेरिएबल हैं तो दो इक्वेशन की आवश्यकता पड़ेगी, तभी इन इक्वेशन को हम सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज सॉल्व नहीं कर सकते, उनकी वैल्यू नहीं निकाल सकते। दूसरी इक्वेशन होगी a two x plus b two y plus c three equal to zero. इस टाइप की इक्वेशन होगी, उनको आप लोगों को सॉल्व करना है। इसमें x की वैल्यू क्या होगी, y की क्या वैल्यू होगी, उन वैल्यूओं को निकालना है। और ए बी सी जो ए वन है, ए टू है, बी वन है, बी टू है, सी वन है, सी टू है, ये और द कांस्टेंट है, ये एक अचर राशियां हैं, मतलब कांस्टेंट वेरिएबल है। इन समीकरणों को सॉल्व करना है। जैसे कि मैंने दो इक्वेशन बताई आप लोगों को कि a one x plus b one y plus c one equal to zero, दूसरी बताई a two x plus b two y plus c two equal to zero. इन दोनों इक्वेशन का सोल्यूशन जब भी एडजस्ट करेगा, मतलब एक्स वाई की वैल्यू तभी यूनिक आएगी, एक ही वैल्यू आएगी जब a one upon a two does not equal to b one upon b two. इसका मतलब हो गया एग्जैक्ट एक सोल्यूशन होगा, सोल्यूशन एग्जिस्ट करेगा, ओनली ओनली वन सोल्यूशन होगा जब इनका रेशियो आपस में इक्वल नहीं होगा। इसी, इसी प्रकार हम मैनी सोल्यूशन का होता है कि एक से ज़्यादा सोल्यूशन कब होंगे, उसकी कंडीशन क्या होती है। नो सोल्यूशन, कभी इन दो इक्वेशन का सोल्यूशन नहीं होगा, उसकी कंडीशन क्या होती है, ये आप लोगों को इसके आगे लेक्चर में मैं बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आप लोगों को इसका ओनली सोल्यूशन निकालना है।
इसी के अंतर्गत इन इक्वेशन को सॉल्व करना है। इन इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए दो नियम हैं, दो मेथड दिए गए हैं। एक है विलोपन मतलब एलिमिनेटर मेथड, एक है सब्स्टिट्यूशन प्रतिस्थापन विधि। प्रतिस्थापन विधि को इंग्लिश में कहते हैं सब्स्टिट्यूशन मेथड और विलोपन विलोपन विधि को मेथड को हम एलिमिनेशन मेथड कहते हैं। प्रतिस्थापन मतलब सब्स्टिट्यूशन मेथड ऐसा मेथड होता है जिसमें क्या होता है, किसी एक वैल्यू को निकाल के दूसरी इक्वेशन में पुट कर दो, सब्स्टिट्यूट कर दो, मतलब उसकी जगह पे रख दो। जैसे पहली इक्वेशन से मैंने मान लिया x की वैल्यू निकाल ली, तो दूसरी इक्वेशन में x की जगह पे वो वैल्यू रख देनी है, तो उसका सब्स्टिट्यूशन होता है। एलिमिनेशन मेथड में क्या होता है, विलोपन विधि में क्या होता है कि जो वेरिएबल है किसी एक एलिमेंट को पहले एलिमेंट को क्या करना होगा, एलिमिनेट मतलब हटाना होगा, उसके बाद उसको एलिमिनेट करके हटा के दूसरे वैल्यू को निकाल लेना। जैसे x को हटा दिया तो y की वैल्यू निकल आएगी, y को हटा दिया तो x की वैल्यू निकल आएगी। मैं इन दोनों मेथड को स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड को बताता हूँ। सब्स्टिट्यूशन मेथड में क्या होता है, मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए, इसमें मैं सबसे पहले दो इक्वेशन मान लेता हूँ, क्योंकि दो वेरिएबल हैं तो दो इक्वेशन होनी चाहिए। पहली इक्वेशन मैंने मान ली x, x plus two y equal to seven, दूसरी इक्वेशन मान ली two x plus y equal to five. दो इक्वेशन हो गए और आप लोगों को सब्स्टिट्यूशन प्रतिस्थापन विधि से इसको सॉल्व करना है। सब्स्टिट्यूशन मेथड में मैंने आप लोगों को बताया कि सब्स्टिट्यूशन मेथड, सब्स्टिट्यूशन मेथड जो है उसमें क्या किया जाता है कि एक वैल्यू को, एक वेरिएबल को वैल्यू को निकाला जाता है, दूसरे में सब्स्टिट्यूट किया जाता है, मतलब पुट किया जाता है। इसी प्रकार पहली इक्वेशन से मैंने x की वैल्यू निकाल ली। पहली इक्वेशन मेरी क्या है, फर्स्ट समीकरण क्या है, x plus two y equal to seven. यहाँ से x की जो वैल्यू निकालेंगे, देखिए टू बाई यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, तो x equal to seven minus two y आ गया। इस इक्वेशन को मैंने मान लिया तीसरा। अब आप लोगों ने पहली इक्वेशन से x की वैल्यू निकाल ली, जो x की वैल्यू निकाली है वो वैल्यू आप लोगों को किसमें पुट करनी है, दूसरी इक्वेशन में पुट करनी है। दूसरी इक्वेशन आपकी है two x plus y equal to five, तो x की जगह पे seven minus two y put करना है, तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, टू ब्रैकेट एक्स क्या जगह पे क्या रखना है, seven minus two y bracket बंद plus y equal to five. इसके बाद मैंने सब आप लोगों को इससे पहले लेक्चर में बताया है कि ब्रैकेट को कैसे ओपन किया जाता है और कैसे सॉल्व किया जाता है। अब ब्रैकेट को ओपन कर लीजिए और इसको सॉल्व कर लीजिए। यहाँ से y की वैल्यू आ जाएगी नाइन बाई थ्री।
तो नाइन बाई थ्री आया, थ्री से डिवाइड कर दिए तो थ्री वैल्यू आ गई बाई की। जब आपने बाई की वैल्यू निकाल ली, उसके बाद जो सबसे तीसरी इक्वेशन आपने मानी थी, लेट की थी कि x equal to seven minus two y, तो आप लोगों ने बाई की वैल्यू निकाल ली, इसमें बाई की वैल्यू पुट कर दो, तो seven minus two into three, तो टू इंटू थ्री सिक्स हो गया, और उसमें से घटा देंगे तो कितना बच जाएगा, वन बच जाएगा, तो x की वैल्यू आ जाएगी वन और y की वैल्यू थ्री आ गई। इसी को आप लोगों को चेक करना है कि ये मेरी वैल्यू सही है या गलत है, तो किसी एक इक्वेशन में रख दीजिए x के जगह पे वन और y की जगह पे थ्री और चेक कर लीजिए कि सही है या गलत है। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन जो है वो है two x plus five y equal to twelve, four x plus nine y equal to twenty two. देखिए इसमें सब्स्टिट्यूशन मेथड जो आप लोगों को लगाना है उसी सेम प्रोसेस करनी है। पहली इक्वेशन से x की वैल्यू निकाल लो, तो पहली इक्वेशन से x की वैल्यू निकाली जो कि वैल्यू आई बारह माइनस पाँच बाई अपान टू, ये इक्वेशन थ्री मान लीजिए। ये वैल्यू उठा के किसमें पुट करनी है, दूसरी इक्वेशन में x की जगह पे पुट कर दिया और सॉल्व कर लिया। यहाँ से y की वैल्यू आ गई टू। जब आप लोगों ने y की वैल्यू निकाल ली, y की वैल्यू किसमें पुट करनी है, इक्वेशन थ्री में, थ्री में पुट करेंगे और x की वैल्यू निकाल लेंगे। इसमें जब पुट करेंगे y इक्वल टू टू आया तो twelve minus five into two, तो पाँच दूनी दस हो जाए, दस में से बारह में से दस घटा हुए दो आ जाए, दो बटे दो, तो x की वैल्यू वन आ जाएगी। और इसके बाद आप लोगों को सत्यापन करना है तो वही प्रोसेस एक्स और वाई की जगह पुट कर दीजिए और सत्यापन चेक कर लीजिए कि सही है या गलत है। इसी प्रकार विलोपन with eliminated method. Elimination method में क्या होता है आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि इसमें क्या होता है, किसी एक एलिमेंट को, मतलब एक वेरिएबल जो भी एक्स और वाई वेरिएबल हैं उसमें किसी एक को एलिमिनेट करना होगा, उसको एक को हटाना होगा। एक को एलिमिनेट करेंगे तो मेरा एक हट जाएगा तो एक बचेगा, उसको सॉल्व कर लेंगे और वही मेरा आंसर आ जाएगा। इसको भी एक उदाहरण के माध्यम से आप लोगों को बताना चाहता हूँ। इसमें देखिए आप लोगों ने देखा एक इक्वेशन, दो इक्वेशन मैंने मान ली, x plus y equal to seven, two x minus y equal to eight. आप लोगों को एलिमिनेट मेथड मतलब एलिमिनेट किसी एक वैल्यू वेरिएबल को एलिमिनेट करना है। देखिए यहाँ पे x और y दो हैं, इसमें इसको एलिमिनेट करना है। तो एलिमिनेट करने के लिए एलिमिनेट करने के लिए देखिए यहाँ पे दोनों को इक्वेशन को ऐड कर दीजिए, जोड़ दीजिए। दोनों इक्वेशन को जब ऐड करेंगे, पहली और दूसरी इक्वेशन को ऐड करेंगे तो देखना बाई प्लस का है, बाई माइनस का है, तो दोनों कैंसिल हो जाएँगे, बाई बाई कैंसिल हो जाएँगे। तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी थ्री एक्स ऐड करोगे x plus two x equal to three x equal to सात प्लस आठ करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा। तो थ्री एक्स इक्वल टू पंद्रह, जब थ्री एक्स इक्वल टू पंद्रह आ जाएगा, जब यहाँ से ऐड करोगे तो थ्री एक्स इक्वल टू पंद्रह, एक्स इक्वल टू पंद्रह बटे तीन, डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फाइव। आप लोगों ने सॉल्व कर लिया, एक्स की वैल्यू फाइव आ जाएगी। इसी प्रकार बाई की वैल्यू निकालनी हो तो किसी एक इक्वेशन में एक्स की वैल्यू निकालिए, किसी एक इक्वेशन पुट कर दो। पहली इक्वेशन मेरी क्या है, x plus y equal to seven है। अब मैंने यहाँ x की वैल्यू कितनी निकाली थी, फाइव निकाली, तो five plus y equal to seven, y equal to seven minus five equal to two. यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी फाइव और y की वैल्यू टू आ जाएगी। आप लोगों को चेक करना है तो किसी दूसरी इक्वेशन में पुट कर दीजिए और चेक कर लीजिए। इसी के अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो है इसमें दिया है x plus two y equal to five, x plus three y equal to seven. Eliminate method से इसको भी सॉल्व करना है। सबसे पहले क्या करिए, देखिए दोनों इक्वेशन में x क्या है, पॉजिटिव है, तो आप लोगों को क्या करना है, निगेटिव मतलब घटा देना है। इसमें क्या करना है, निगेटिव, दोनों साइड में निगेटिव निगेटिव साइन लगा देंगे, तीनों निगेटिव हो गए, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा। अब two y minus three y, तो तुम्हारा क्या आ जाएगा, माइनस का बाई आ जाएगा, इक्वल टू यहाँ से फाइव प्लस का है, अब सेवन माइनस का है तो माइनस के टू आ जाएँगे, minus minus cancel, y equal to two आ गया। अब किसी एक इक्वेशन में पुट कर दीजिए बाई की वैल्यू और एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए। जब मैं पुट करूंगा, मैंने मान लिया पहली इक्वेशन में पुट कर रहा हूँ, x x plus two into y की वैल्यू टू आई तो इक्वल टू फाइव, यहाँ से x इक्वल टू इसको चार हो जाएगा, इधर प्लस का है तो पाँच माइनस चार, x इक्वल टू वन आ जाएगा। यहाँ से आप लोगों ने सॉल्व किया तो y की वैल्यू टू आ गई, x की वैल्यू वन आ गई। इसी प्रकार इसको सॉल्व कर लिया। इसी के अंतर्गत अगला क्वेश्चन है three x plus y equal to five, five x plus y equal to nine. इसी को सेम एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है। इसमें बाई।